हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg स्वागत करता हूं आप सभी का इस वीडियो में। और मैं आज आप सभी को बताने वाला हूं कि आप ऑनलाइन अपने घर बैठे ही फ्री में सेविंग Bank Account कैसे ओपन करा सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि फ्री में आपका ये अकाउंट ओपनिंग होगा। दूसरी इसकी बात यह है कि आपको इसमें कोई भी बैलेंस मेंटेन नहीं करना होगा, Zero बैलेंस ये सेविंग अकाउंट होने वाला है। उसके अलावा इसकी खास बात यह है कि आप घर बैठे ही ऑनलाइन सिर्फ एक दिन के अंदर अंदर इस सेविंग Bank Account को ओपन करा सकते हैं। आपको अपना आधार कार्ड चाहिए होगा और आपको अपना पैन कार्ड चाहिए होगा और online process करके ही आप इस Bank Account को ओपन करा पाएंगे। इसकी एक खास बात यह भी है कि इसमें आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाता है, जिसकी मदद से आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर एक बेनिफिट ये भी है कि इसमें कोई भी मेंटेनेंस चार्ज नहीं है, यानी कि अकाउंट को मेंटेन करने के लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देने होंगे। तो अगर आप भी घर बैठे एक सेविंग अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं, वो भी Zero बैलेंस का, तो आइए मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप इस सेविंग Bank Account को ओपन करा सकते हैं। जो जो मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा आपको ठीक वही प्रोसेस फॉलो करनी है, तभी आपका जो अकाउंट है वो ओपन हो पाएगा। यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि अगर आपकी एज 25 साल या 25 साल से ज़्यादा की है तभी आपको ये अकाउंट ओपन करना है, अदरवाइज हो सकता है कि आपका ये जो अकाउंट है वो ओपन ना हो। तो आइए जानते हैं कि कैसे आपको ये अकाउंट ओपन करना है। तो अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक को आपको ओपन करना है। लिंक को ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जो जो डिटेल्स पूछी गई है वो सभी डिटेल्स एंटर करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपका पैन कार्ड नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद जो भी आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड में रजिस्टर्ड है वो आपको मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। ये एंटर करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा, तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर करना है। तो हमारे मोबाइल पर ओटीपी आ चुका है, ये ओटीपी एंटर करते हैं। उसके बाद जो भी आपकी ईमेल आईडी है वो आपको एंटर करनी है और जो भी आपकी सिटी का पिन कोड है वो यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। ये एंटर करने के बाद आपको आई ऑथोराइज पर क्लिक करना है और इसे सबमिट कर देना है। ये सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फिर से एंटर करना है और आपकी ईमेल आईडी फिर से एंटर करनी होगी। ये करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी सिटी का पिन कोड एंटर करना है और ओपन नाउ पर क्लिक करना है। ये करने के बाद आपकी जो ईमेल आईडी आपने एंटर की थी उस पर आपको एक ओटीपी देखने को मिल जाएगा, तो वो ओटीपी यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। जैसे जैसे मैंने आपको बताया है ठीक उसी स्टेप को फॉलो करके आप अकाउंट को ओपन करेंगे तो एक ही बार में आपका जो अकाउंट है वो ओपन यहाँ पर हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर ओटीपी एंटर कर दिया है। उसके बाद आपको पैन कार्ड डिटेल्स एंटर करनी होगी। ये एंटर करने के बाद आपको अपना आधार कार्ड नंबर एंटर करना होगा। आधार कार्ड नंबर एंटर करके इस पर आपको क्लिक करना है और प्रोसीड टू वेरीफाई के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको फिर से प्रोसीड करना है। यहाँ पर जो केवाईसी की प्रोसेस होती है वो आपके आधार कार्ड की मदद से होती है, इसीलिए आपको अपनी आधार कार्ड की डिटेल्स एंटर करना यहाँ पर ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा आधार ओटीपी आ चुका है, जिससे हमारी जो डेट ऑफ बर्थ है नेम है और जेंडर है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर मैं बिजनेस सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपकी मंथली इनकम जो है आपको यहाँ पर टाइप करनी है। उसके बाद मैरिटल स्टेटस आपका जो है वो यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर जो भी आपका मैरिटल स्टेटस है वो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है और आपका जो फादर नेम है वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। ये एंटर करने के बाद आपका जो भी मदर नेम है वो यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपका जो कम्युनिकेशन एड्रेस है वो यहाँ पर आ जाता है और उसके बाद आपको यहाँ पर सेम एज कम्युनिकेशन एड्रेस पर ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको प्रोसीड के बटन पर क्लिक करना होगा। अगर आपका यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस अलग है तो वो भी एंटर कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप अपने Bank Account में नॉमिनी ऐड करना चाहें तो ऐड नॉमिनी पर क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज आप इसको I do not wish to add nominee कर सकते हैं। नॉमिनी यहाँ पर ऐड करना इसीलिए ज़रूरी हो जाता है कि अगर आपके साथ कोई दुर्घटना हो जाती है तो उस केस में जो भी आपका बैंक बैलेंस है वो आपके नॉमिनी को मिल जाता है। तो यहाँ पर उसके बाद आपको इन सभी टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री कर देना है और उसके बाद प्रोसीड टू एमपिन के बटन पर क्लिक करना है। आपसे यहाँ पर जो जो डिटेल्स मांगी जाती है वो डिटेल्स आपको बिल्कुल सही तरीके से फिल करनी है, तभी ये जो प्रोसेस है आपका वो कंप्लीट हो पाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर आपको एम पिन सेट करना होगा। तो अभी के लिए मैं एक एम पिन सेलेक्ट कर देता हूँ जो कि आपको सिक्स डिजिट का सेलेक्ट करना होगा। तो मैंने यहाँ पर एम पिन क्रिएट कर दिया है। उसके बाद आपको कंफर्म एम पिन पर क्लिक करना है और आपका एम पिन जो है वो यहाँ पर सक्सेसफुली सेट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं प्रिपेयर your debit card का ऑप्शन हमारे पास आ चुका है। तो अगर आप यहाँ पर फिजिकल डेबिट कार्ड चाहते हैं तो इसे ओपन कर सकते हैं, जिसके लिए आपको ईयरली तीन सौ रुपये का चार्ज पे करना होगा। तो अगर आप फिजिकल डेबिट कार्ड नहीं चाहते हैं तो इसे ऑफ कर सकते हैं और आप यहाँ पर अपनी डोमेस्टिक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन को ऑन कर सकते हैं, जिससे आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सके। उसके बाद आपको कंफर्म के बटन पर क्लिक करना है और येस वर्चुअल कार्ड ओनली पर क्लिक करना है। इससे आपको जो वर्चुअल कार्ड है आपके मोबाइल में ही मिल जाएगा, जिससे आप ऑनलाइन शॉपिंग कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप अपने डेबिट कार्ड का क्या पिन क्रिएट करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको येस पर क्लिक करना है। यहाँ पर येस करते हैं तो जो आपने एम पिन क्रिएट किया है वही आपका डेबिट कार्ड पिन यहाँ पर हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्किप फॉर नाउ पर क्लिक करना है। ये करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा अकाउंट है वो रेडी हो चुका है, हमारा एम पिन सेट हो चुका है और हमारी डेबिट कार्ड की जो भी डिटेल्स है वो हमारी तरफ से पूरी हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं हमारा अकाउंट नंबर आ चुका है, I F S C code आ चुका है और यू पी आई हैंडल आ चुका है। ये करने के बाद हमारी जो के वाई सी प्रोसेस होगी वो हमें करनी होगी ताकि जो भी हमारी अकाउंट ओपनिंग की प्रोसेस है वो कंप्लीट हो सके। तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है कंप्लीट फुल के वाई सी के ऑप्शन पर। अगर आप इन डिटेल्स को सेव करना चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट आप अपने मोबाइल में भी ले सकते हैं या डाउनलोड के बटन पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप नीचे की तरफ आके देखेंगे तो जो भी आपका डेबिट कार्ड है उसकी डिटेल्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी।
तो उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है कंप्लीट फुल केवाईसी के बटन पर। अगर आप केवाईसी करते हैं तभी आपकी जो ये अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस है वो यहाँ पर कंप्लीट होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं केवाईसी को पूरा करने के लिए आपके पास ओरिजिनल आपका पैन कार्ड होना चाहिए, आपकी एक प्रोफाइल पिक्चर होनी चाहिए और आपको यहाँ पर जो व्हाइट पेज है उस पर आपके सिग्नेचर करने हैं। तो उसके बाद हम क्लिक करते हैं प्रोसीड टू वेरीफाई के बटन पर। ये करने के बाद आपको अपना एड्रेस सेलेक्ट करना है और प्रोसीड विद आधार एड्रेस पर क्लिक करना है। ये करने के बाद आपसे फिर से पूछा जाएगा कि आप फिजिकल डेबिट कार्ड चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, तो इस पर आपको नो करके कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको फिर से इन टर्म्स को एग्री करना है और एग्रीड एंड प्रोसीड के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी पैन कार्ड की ओरिजिनल फोटो क्लिक करनी होगी। तो आइए अपने पैन कार्ड की फोटो हम यहाँ से क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको सेल्फी अपलोड करनी होगी। सेल्फी को अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर भी अपलोड करने होंगे। तो आपको अपने एक व्हाइट पेपर पर सिग्नेचर करनी है और इसकी इमेज यहाँ पर अपलोड करनी है। तो यहाँ पर हमने अपना पैन कार्ड अपलोड कर दिया है, अपनी सेल्फी अपलोड कर दी है और अपना साथ ही साथ जो सिग्नेचर है वो भी अपलोड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर हमें अलाउ के बटन पर क्लिक करना है। हेलो
Which language are you comfortable, Hindi or English?
Hindi. तो यहाँ पर आपने देखा वीडियो कॉल की मदद से जो हमारी वीडियो केवाईसी है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। ये सभी प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जो भी आपका कोटक का अकाउंट है वो यहाँ पर ओपन हो जाता है। ये वीडियो केवाईसी खत्म होने के बाद आप अपने मोबाइल में Kotak 811 ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं और उसके बाद जो भी आपका वर्चुअल कार्ड है उसको एक्सेस कर सकते हैं और जो भी बैंक की सुविधा है उनको एक्सेस आप कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस प्रोसेस की मदद से आप भी अपना Zero Balance Account ओपन करा पाएंगे। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर आपके पास कस्टमर केयर की तरफ से कॉल आ जाती है जो कि आपकी हेल्प करेगी इस अकाउंट की ओपनिंग की प्रोसेस में। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोज़ आप सभी को मिलती रहें। धन्यवाद।